आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा आईए जानते हैं आज का राशीफल इनक्सातर असुनी रहने वाले सुबा के साथ बज का सतरा मेर तक तो दोपन भरने नक्सातर आरंब हो जाएगा रत्योहर मायल सा कुछ नहीं है मित्रों आपको आज का पंचान और भी विष्थार जानना है एक एक मोर्तो गम जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के दर्म सिख्था पंचान का लिंक दिया हुआ है महाँ जाकर आप आप आज का पंचान विष्थार प्रूबर दान सकते हैं एक एक मोर्तो गमे में जान सकते हैं आज के संभून रासी पर वीडियो को प्रसंटाइज वीडियो को लाइक दिज़ार करें साथी कमेंट बाक्स में जै मतादी जोटिक हैं विष्थार आज के 12 रासी की चर्चा करें इससे पर आईए एक नजे डालें आज के गरहों किस्तेती पर क्योंकि गरहों किस्तेती पर ही पूरा का पूरा रासी पर ले भड़ करता है आज चंद्रमा मंगल दोनक्साथ मेंस रासी में गुरू विष्थासी में सोगी सुक्र दोनक्साथ मिधुन रासी में बुतुकरक रासी में केतु कन्यासी में मेंश रासी में चंद्रमा आज पर्था मस्थान में विराजित है जिसके फलस रूप आज के दिन आपको कहीं से सुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है दोस्तों और प्रियेजनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा बीतेगा किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति भी आपको हो सकती है लेकिन सचेत रहें आज ना सिर्फ अजनवियों से बलकि दोस्तों से भी आपको साब्धान रहने की जरूरत है बाहर गुमने की योजना बन सकती है तथा स्वादिष्ट भोजन करने का आउसर भी आपको प्राप्त हो सकता है आज के दिन आपके लिए कई तरह से फाइदे मंद साबित हो सकते हैं क्योंकि ऐसा लगता है कि कई चीजें आपके पक्ष में जाएंगी और आपको कारियों म आप पर बनी रहेगी वैसे भी अपने कारी को इमानदारी पूर्वकी करना चाहिए जू जातक व्यापार करते हैं या जिन्हें निवेश करना है वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेश करें तभी आपको आर्थिक लाब हो सकता है विद्यार्थी की अगर बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने के योग बन रहे हैं तो मेहनत में किसी भी प्रकार के कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्त की बात करें स्वास्त की द्रिष्टी से आज का दिन आपके ब्लैकमेल करने से बिलकुल बचें इससे आपके रिस्ते अस्थाई तोर पर खराब हो सकते हैं आपके और आपके जीवन साथी के बीच आज किसी अजनवी के कारण नोगजोंग हो सकता है तो इससे भी बचने का प्रियास करें किसी भी बात पे लगने से पहले उसकी गहराई के बारे में सोचें आज के दिन ब्राउन राईस यानि की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लगी नमर रहने वाला है नोग आए बात करतें विरिश्राशी की विरिश्राशीम चंद्रमां बारह हुए अस काम दे सकते हैं और किसी जुरतन वक्ति की मदद करने की कोशिज भी कर सकते हैं जातक मैं देख पा रहा हूं आज आपके विग्रे हुए कारी भी बनेंगे आर्थिक योद्नाओं के कारण आपके कई परिसानिया कम होंगी परिवार में सांती और आनद का माहुल बना रहेगा व्यापार और धन की बात करें तो नोकरी ये व्यविशाय जो भी काम आप करते हैं उसमें आपके सहयोग्यों का सहयोग आपको प्राप्त हो सकता है जिससे कारी अस्थल पर माहुल अच्छा बना रहेगा आज कई स्ट्रोतों से धनलाब के योग भी आपके लिए बन सकते ह आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ते पर ध्यान रखें खास करके मसालेदार खानों से बिल्कुल बचें प्रेम समंध की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्य का सामना करना पर सकता है तो यहाँ पे आपको साध्वान लकी नमबर रहेगा पांच बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी में चंद्रमा आज 11 हुए स्थान में विराजित है जिसके फ्लसरूप आज के दिन आपके चिंताएं कुछ कम होंगी आपके कलपना सक्ति और सीजन सक्ति उभर कर सामने आएंगी ऐसे में जोजातक साहित्य, लेखन और कला के छेतर से जुरे हुए हैं उनको आज सफलता की प्राप्ती हो सकती है आज कहीं आप यात्रा पे जा सकते हैं अगर कोई पारिवारिक उलज़न है तो से सुलजाने का यह एक अच्छा समय है आज के दिन आप अपने पारिवारिक रिष्टे नाते क उलज़नों को सुलजाने में कामियाब भी रहेंगे लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझ कर बोलें किसी प्रेमी जोरों को मिलवाने में आप मददद कर सकते हैं व्यापार और धन की बात करेंकर तो वित्तिय मामलों पर ध्यान देने की आविश सकता है आज के दिन कि विद्यार्थियों को साहित, लेखन और कला के छेत्र के जो भी विद्यार्थी हैं, उनके लिए खास करके दिन अच्छा रहने वाला है, सफलता मिलने की संभावना बन रही है, स्वास्थ की बात करें, तो स्वास्थ की द्रिष्टी से आज के दिन आपके लिए ठीक ठा कहा जा सकता है, लेकिन अपने स्वन्तान के स्वास्थ का धि outrage, उनके स्वास्थ के कारण आपको चिन्ता ठोड़ी रह सकती हैं, प्रेम्समंध की बात करें, तो प्रेम्समंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है, आज आपको महसूस हो सकता है, कि जीवन साथी के जीवन में आपके कितनी जरूरत है आज के दिन निम्भू अपने खाद्यपदार्थ में सामिल करते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग ओरेंज गलर लकी नमबर रहेगा छे बात करेंगे अब करकरासी की करकरासीम चंद्रमा आज दसमें स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा लेकिन आज आप थोड़े भावग भी हो सकते हैं किसी की बातें आपको ठेस पहुँचा सकती है तो ज़्यादा भावनाव में ना बहें वरना आपके स्वाभिमान को भी से ठेस पहुँच सकता है कुछ जातकों के पैसे दूसरों पर खर्च हो सकते हैं जिससे घहलों जीवन में कुछ तनाव का सामना भी आपको करना पर सकता है आपके जो भी प्रियेजन है वे आपके भरोसे और वादे की जरुरत को आज महसूस करेंगे व व्यापार से समंधित आपको कहीं यात्रा पे जानाज पर सकता है और यह आपके लिए लावदयक सिद होगा तो यात्रा के मौके को हाथ से ना जाने दें इस मौके का फाइदा जरूर उठावें आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयोभी बन रहे हैं कर रहेंगे तो आपका स्वास्थ ठीक रहेगा फ्रेम समंध की बात कहरए प्रेम समंधों के लिए आज कर दिए अच्छा रहने वाल है आपका प्यार और आपका जीवन साथ ही आपको कोई खुब्सूरत सर्व पहाराज दे सकता है आज कर द दहींगे तो आपके लिए सु पूठ बोलने से बचें इससे आपको कुछ नुकसान हो सकता है आज किया गया निवेस आपके लिए सुब रहेगा फिर भी निवेस सोच समझ कर ही करें आज आपके सोभाव में भाव उकता और काम उकता के अदिक्ता रहेगी आज आपके मन में किसी प्रकार का भय बना काम और घरबालों का दवाव आज आपको थोड़ा गुसेल बना सकता है आज के दिन यात्रा मनोरंजन और लोगों से मिलना जुलना आपका होता रहेगा व्यापार और धन की बात करेंगर तो व्यापार में निवेस करने की योग आज बन सकते हैं अगर अच्छी योजना बनायेंगे तो आज आपके व्यापारिक पर्ति दोन्दी आपके सामने निरबल सभित हो सकते हैं विद्यार्थी की बात कहरति विद्यार्थियों के लिई आज के दिन उत्तम रहने वाला है विद्यार्थी अध्यान में अच्छा परदर्शन कर सकेंगे तो महन Bennett में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्त की बात करें तो आज आपको पेट से समंधी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है आज आपके माता का स्वास्त भी बिगर सकता है तो अपने माता के स्वास्त पर आपको ध्यान देने की जरूरत है प्रेम समंध की बात करें तो जीवन साथ ही से अच्छे समंद बनाने की कोशिस करें, उनके साथ आनेवाई दिनों की योजनाए सेयर करें, इससे आपके समंद अच्छे बने रहेंगे, आज के अधरक अपने खादे प्राथ में सामिल करेंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का दोनों बरबाद हो सकता है, तो उसका ध्यान रखें, बलकि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे, तो उसका फाइदा भी आपको जरूर होगा, भागीदारी वाले वैविशायों में निवेस करने से आज आपको बचना चाहिए, आज किसी प्रकार का जोखी मिलने से बचे आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है, कुछ जात्कों के लिए आज की कई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे, आपके द्वारा के के काड़ी से आपको यस केरती और लाभ की प्राप्ती भी होगी, परिवार में सोहार्थपूर्ण वातावरन बना रहेगा, नोकरी और कामधंदे की जगह सहीयोग्यों का सहीयोग भी मिलेगा, खर्च में आपकी बढ़ोत्री होगी, आज लोग आपकी वह परसंसा करेंगे, जिससे आप लंबे से में से सुनना चाह रहे थे, व्यापार और धन की बात करें, तो आज आपका ना चाहते हुए भी फा लगेगा, फिर भी अपने मन को पढ़ाई में लगावें सफलता इसी से मिलेगी, स्वास्त की बात करत मामुरी चोट और वाद विवाद से हानी हो सकती है, आज आपके स्वास्त में थोरे उताजराव आ सकते हैं, तो अपने स्वास्त पर ध्यान जोड़ रखें, प्रेम सम दूद या दूद से बनीवे चीज़े खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग लाल रंग लकी नम्मर पांच रहेगा, बात करेंगे अब तुलारासी की, तुलारासी में चंद्रमा आज सात्में स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रस दूने या समय विदाने का मौका आपको मिल सकता है, आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सब के ध्यान का केंदर बने रहेंगे, व्यापार और धन की बात करें, तो आज के दिन आपके लिए काड़ोबार के विश्थार और धन संग्रा करने के योग बन रहें, क आपको जीवन में पस्ता ना पर सकता है, बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहेगा, फोन और सोसल मीडिया में, ज्यादा समय वरबाद ना करें, मेहनत करें, सफलता वहीं से मिलेगी, स्वास्ति की बात करें, तो स्वास्ति आ आज सामाने रहने वाले हैं अपने जीवन साथी के स्वास्ति का, लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए, प्रेम समन्थ की बात करें, तो आज के दिन आपके प्रेम समन्थों के लिए अनुकूल रहेगा, आज आप अपने जीवन साथी को या जरूरू बताएं कि वे आपक के लिए कितने कीमती हैं इससे आपके प्रेम समन स्तुद्र रिढ़ंगे आज के दिन ब्राउन राइस यान की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सभी प्रकार के चम की लिए रंग लकी नम्मर रहेगा चार बात करेंगे विश्चीक्रासी की विश्चीक्रासीन चंदरमा आज छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुर्प आज आपके उदार सुभाव का गलत फाइदा उठाय जा सकता है तो सचेत रहें आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे आज आपके खर्चों में जोड़ रखें मीठी वानी वाले वानी पर अपने सयम रखें वरना आज आपके किसी से लराई जहगरे भी हो सकते हैं अपने सहकर्मी और अधनियस्त करमचारियों की सला आपके लिए लाबदायक सिद्ध हो सकता है व्यापार उधन की बात करें तो आज अगर कहीं निवे आज की दिन सोसल मीडिया में ज़्यादा समय वरबाद ना करें अपने पढ़ाई पढ़ाई ध्यान दें स्वास्त की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्त के परति साब्धान रहने की जरुरत है कफ और पीट समंधी बिमारिया आपको परेशान कर सकती है प्रेम आज की द्रिष्टी से आज के लिए अच्छा रहने वाला है जीवन्साथी से सामन जस्यापका बना रहेगा आज के इन साबूत अनाज अपने खादे-पतात में आप सामिल करते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरन ओरेंज का लगी नमर एक र दंग से प्रयास करें आज आपका मन परसंद न रहेगा लेकिन आलस्य की अधिक्ता से कारियों में थोरा विलम वेवे हो सकता है लेकिन इसके बाबजूद आज का दिन आपके लिए बहुत ही सक्रिये और लोगों से मिल जोल भरा रहेगा आज अपने उत्साह में कमी तो बिल करने की आविश सकता है कुछ राजिकिये सहीयोग मिलने की संभावना भी बन रही है संतान के साथ मद्भेद हो सकते हैं आज कोई भी महत्पूर निर्ने सो समझ कर ही लें किसी अध्यात्मिक गुरु या ग्यानी पुरुष के सलाह से लें व्यापार अगर कहीं नई पर्तिदन्दी आज सांध रहेंगे विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के सामाने रहने वाल है मेनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्त की बात के आज आप ठाकान और अलस्य का अन्भाव करेंगे वैस्त दिन चरिया होने के आपका स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम समन्त की बात के विवाहित जातकों को ग्रियास्त सुख मिलेगा आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति भी होगी आज कि ब्राउन राइचाने की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब बात के मकर राशी की मकर राशीम चंदरमा चोथे अस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपके घर तथा कारी अस्थल में बहतर वातावरण रहने से आपको काफी परसंता होगी मित्रों या परिवार के सलस्यों के साथ मोज मस्ती भरी यातर आपको सुकून दे सकती है आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ कुछ मत्वेद वरकर सामना आ सकते हैं साथ ही लोग आपको आज समझ नहीं पाएंगे अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहीयोगी भी आपसे नाराज हो सकते हैं नोकरी करने वाले जात्कों के अच्छा रहने वाला है उच्छ पतादिकारी आपके कारियों के सरहना कर सकते हैं सरकारी कारियों से आपको सफलता मिलेगी अपनों से मनमटाव होने की संभावना भी बन रही है तो उन से अच्छे समझ बना के रखें व्यापार और धन की बात करें तो आज रोजगार प् परहाई से आपका धियान भटाक सकता है तो अपने परहाई परही फ़लेगए सफलता इसी से मिलेगी स्वास्थ की बात करें आपके प्रेम संवंध हो के लिए ठोछ सी घटास उत्पान कर सकता है जीवन साथ ही के साथ कुछ मतभेध ऊभरकर सामने आशक्ते हैं तो आपको मतभेदों से बिलकुल बचना चाहिए आपको अपने प्रेम समंधों के परती सचेतर हना चाहिए हो सकता आपका जीवन साथ ही आज आपके लिए प्रयाप समय ना निकाल पाए तो उन्हें समझने का भी प्रयास करें आज के जो या जो से बनी वीचिये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग भगवारंग लकी नमर आठ रहेगा बात केंगे कुमरासी की कुमरासी में चंदरमार तीसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज करें आपके लिए अच्छा रहने वाला है आज आपको मान सम्मान मिलेगा साथ ही आपको यस, कीर्थी और लाभ की प्राप्ति भी होगी बुजरुगों और मित्रों के साथ आपका दिन आनाद में बितेगा साथ ही पत्नी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा भीतेगा किसी प्रिये व्यक्ती से मुलाकात होने की संभावना बन रही है कारी स्थल पर परिश्रम के अनरूप लाभ की प्राप्ति भी होगी कीमती वस्तों को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भैबना रह सकता है आज आपके लिए नया कारी करने के लिए अच्छा दिन है व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और धन की दिश्टी से आज की नपके लिए अच्छा रहने वाला है आज रोजगार के लिए किया गया प्रियास आपका सफल रहेगा व्यापार और धन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज के लिए सामाने रहने वाले मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्ते की बात करें तो स्वास्ते के देश्टी से आज की नप के लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है बुजुग जातकों को पुरानी बिमारियों से कष्ट हो सकता है तो अपने स्वास्ते का ध्यान चोग रखें प्रेम समंद की बात करें तो आज पती पत्नी के बीच प्रेम समंद अच्छा बना रहेगा, समंदों में मधुरता बनी रहेगी, अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, ये आपके प्रेम समंद के लिए अच्छा ही रहेगा, आज के दिन अंकोरी तनाज, खाते हैं तो आ आपके लिए आज का सुबरंग आस्मानी रंग लकी नमर पांच रहेगा। बात करेंगे मेंदासी की। मेंदासी में चंदरमा दूसरे स्थान में विराजित हैं। जिसके फ्रसुब आज आप कोट कचारी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है। वानी और वैभार में सयम रखना आवस्यक है। आज आप किसी बात को लेकर भावग हो सकते हैं। आज किने अपने खर्चों पर नियंतन रखें। आज आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को लंबा सफर्ते करना पर सकता है। जो काफी भाग दोर भरा भी रहेगा। लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फाइदेमन सबित हो सकती है। व्यापार और धन की बात कित नोकरी और व्यापार से जुर्य जातक अपने ओफिस या व्यापार से संबंधित लोगों से मिल जूर कर रहें, समझ और धहरी से काम करें। साथ ही कारे स्थल पर साभानी बढ़ते हैं। आज के जल्दबाजी में निवेश तो बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको कहीं निवेश करना हैं तो सोश समझकर ही करें। अनभवी लोगों की सलाह से ही करें। वरना आपको नुक्सान हो सकता है। विद्यार्थि की बात कारे हैं विद्यार्थियों के लिए आज के इंट सामाने रहने वाला है। आज के इंट सोशल मीडिया में ज्यादा स्मय ब्रबाद ना करें। अपन बढ़ाई पर ध्यान दे। स्वास्त की बात कह Τ़ है सवास्त में आपके थोरा तार आचरहव आख सकते हैं, तो आपने स्वास्ते का ध्यान रखें, प्रेम्समन की बात कहत है आज के दिन आपके वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी क Issamsya के सब्पार गृत लिए आजकी से सामंज़ेर स्याफ का बना रहेगा आज करीं बादाम खाता है तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आजका सुब लाल रंग लकी नमब एक रहेगा तो में परी ह administration बार याशी का रासी फल आप जाने दिदें आज का शूप समय की गुरी काल दिनके दो बच के नौ मेर्ट कर दिनके तीन बच कर चव़ण मेर्ट तक रहने वाल है इस समय में को भी नया कारी करनें युद्ल बचे इसमें आपको अशु पतात लग सकती है। राहुकाल सुबा के 7 बच के 11 मिंट से लेकर सुबा के 8 बच के 25 मिंट तक रहने वाला है इस समय में कोई नया कारी करेंगे तो उसमें आपको सबतात लगेगी डिसासूल आज पूराणा कारी‍ज पूर्दि साअ में कसी भी खास प्रयोजन से यातर्म ना करेंगे आपका कौनुक्सान हो सकता है और सुब खाते ऐसा कुछ नहीं है कि गएंसूम वार है लेकिन दरपन देख कर यातर्म करेंगे तो और करीकारी बढ़ेंगे तो में तो ये दुद्धाज का संपून रासी भलकल के संपून रासी भलकल के जोड़े रहे हैं धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जे मतलए